बाच रखने वाले जूडी शरी को हम दोनों से ये बात पहुंचा सकते हैं मैं इसी बात को लेते हुए आज मैं बसंद कुझ की इस जुगी बस्ती में जहां मैं आया और मैंने यहां लोगों को देखा है आप देखेंगे बाहर बीच में साइद है यह हमारे फोटोग्राफर साब बच्चों के फोटोज और बस्ती के फोटोज को दिखाएं यहां मेरे साथ में इस चेतर के प्रधान भी मेरे साथ में है और महीपालपुर में सासकी सेवा से रिटायर होकर के धरमपाल जी भी हमारे साथ में है और यहां इस वस्ती में कार करने वाला एक नौजवान चात्र जो ग्रेजुएसन करने के बाद सिर्फ इस छेत्र के बिकास के लिए और भारत सरकार की नीतियों को लागू कराने के लिए हम लोगों के बीच में है मैं चाहूंगा कि उसका भी फोटो जरूर इस पर दिया जाए और एक नौजवान हमारी बेटी सुनीता ये सब लोग यहां पर इस कार करम में और सुनील नाम है ना सच्चाई से वाफिक कराना चाहता हूं जो बहुत जरूरी है अब पीडा से दिल और दिमाग कराने लगा है 70 वर्स के सासन में सम्धान को किस तरह से लागू किया गया किस तरह से तोड़ा और मरोडा गया सरकार बनती हैं सरकार बनने से पहले अपने अपने मैनिफेस्टों बनाए जाते हैं गरीबों के लिए जोगी जोपड़ियों के डवलपमेंट की बाते हैं लेकिन इस देश में सत्तर साल से जनता को ठगा जा रहा है विसेश कर वोस जनता को जिसे ज्यादातर ज्यादातर मैं सब के लिए नहीं कहूंगा जो अनसूचिज जाती है जन जाती है पिछड़े वर्क के वो लोग हैं जो असाहि लोग हैं हो सकता है अगरीनी समाज के भी कुछ लोग हों कुछ लोग हों यह अत्सियोक्ती हो सकती है लेकिन सभी लोग इस समाज से पीडित हैं जो जुगी बस्तियों में रहते हैं प्रकर्ति की दीव हुई जितनी भी संपदा है उस पर राश्पती से लेकर के जुगी में रहने वाले पैदा होने वाले भारत के हर नागरिक का बरावर अधिकार हैं लेकिन हम देख रहे हैं सत्तर वर्स में जूडी शरी ने और सरकार ने इसे लागू करने की अपेच्छा इसे भ्रम में जरूर रखा है इसलिए मैं इस माध्यम से इस देश की नयाविवस्ता चीप जश्चिस ओफ इंडिया और सुप्रिम कोट को यह मैं जरूर बताना चाहत हूं कि सरकार ने हमारे साथ में अभी तक अन्याय किया क्या कारण है कि जुग्गी जौंपडियां बन रही है और जुग्गी जौंपडियों में रहने वाले लोगों को सुबिदाएं जो एक minimum सुबिदाएं हैं जैसे स्वास्त की है सिच्छा की है सुरच्छा की है यह सुबिदा प्राप्त क्यों नहीं है सरकार अगर यह कहती है कि हम तो 5 साल के लिए आते हैं हमारी accountability है सरकार बनाने की बहुमत से सरकार बनाने की और उसके बाद जो भी हम कारकरम करते हैं उस कारकरम को लागू करने का प्रयत्न करते हैं लेकिन कारपाल का हमें सहयोग करती है नहीं करती है योजनाए बनती है रोजनाए असफल होती है हो सकता है धना और संपत्ती के कमी के कारण हो लेकिन मैं नि सकती है कि आप क्या बनाएंगे जसाब आप आपकी कार भी नहीं उसमें खड़ी हो पाती है एक ब्हैंस अपने कटले के साथ में तो एक मनुस्य के परिवार को जिसमें माँ बाप दो बच्चे जो सामानी तोर परिवार माना जाता है पत्पत्नी छे लोग किस तरह से रहते होंगे किस तरह से सोते होंगे हम चाहते हैं कि सरकार को न्याय विवस्था सुप्रिम कोर्ट ये नोटिस जारी करे अपनी तरफ से ये जनता की मांग है उस से जुगी सम्मेदारियां सरकार ने बनाई हैं और कितनी लागू की हैं सम्मेदान इस बात को कहता है कि भारत में पैदा होने बाले व्यक्ति का नेचुरल रिसोर्स के ऊपर जिसमें जल जंगल और जमीन तीनों पर बराबर अधिकार है चाहे वो राष्ट्पती हो चाहे सुप्रम को से निवेदन कर रहे हो सकता है आने वाले समय में यह जना आक्रोस सुप्रिम कोट के दरवाजे पर यह लेकर के अपने जनबल के साथ में पहुंच जाए और यह पूछे कि सुप्रिम कोट सरकार को डारेक्शन दे किन गरीबों के लिए क्या क्या चीजा सुनिश्चित की ज कोचना चाहिए कि गरीब के बच्चे को सरकारी स्कूल में सिच्छा देने के नाम पर आप कटोरा पकड़ा रहे हैं मिड्डे मील के नाम का और बच्चा सिर्फ उसे खाने के लिए जा रहा है और सरकार खुल करके इसकी बगालत करती है कि मिड्डे मील खाने आईए उसके आईए या ना आईए सुप्रम कोट क्या कहता है मैं यहां पर गरीब और मजदूर के बच्चे भी चीप जश्चिस तक बने हैं वो भी इने गर्मेंट स्कूल से पड़े हुए गरीबों के बच्चे थे लेकिन उन्होंने भी इस बात पर संग्यान नहीं लिया कि यह प्रा क्योंकि बार बार निवेदन हमारे पास नहीं है नियम कानून को जानने का तरीका हम उतने बड़े वकील को हायर नहीं कर सकते जिस वकील की एक बार बहस करने की कीमत करोड़ों में हो या लाखों में हो हम गरीब लोग जो जुग्गियों में रहते हैं पांच पांच iげ to jev سے निकाल के अपने देते हैं सरकार अंग्यो यह का मादार्टे हैं यहां पर पर सुल्बसौचा लहाई लोग वाग और अब लौत तरीके से दोहन करते हैं लोगों का नियु के नाम पर उनमें आकर के पैसे का बढवारा करके थोड़ा मोडा और उसके बाद देश को मिस्काइड कर रहे हैं उनके पास नीतिया हैं नीतिया हैं इसलिए हैं क्योंको उनके पास पैसा सरकार देती है ये मालम किया जाना चाहिए सुप्रिम कोट को ऐसे गोईम साहब इस समय जो लिजिटल इंडिया की बात कही जा रही है क्या इसी तरीके से जुगी जौबडी में रहने वाले बच्चे जो दद्दस साल के होगे आज इसकुल नहीं जा रहे हैं देखिए अगर मैं इस पर इस बात को ले करके दूंकि हमारे प्रधान मंत्री जी की स्पीच करने का तरीका और देश को रास्ता दिखाने का जो तरीका है भासणों में बहुत अच्छा है लेकिन यथार्त में नहीं है यथार्त में उनके ही मंत्री जब इस बात को कहते हैं कि हम तो संभिधान बदलने आए हैं और उसके बाद बाहर वो कह देते हैं कि संभिधान बदलने आए हैं ज जन समर्थन और जन आकरोस जो सम्मेदान के पक्ष में और विपक्ष में वो उनके साथ होता है और लोक सभा में जाके वह अपने माफी मांग लेते हैं सुप्रम कोड को चाहिए को उस भ्यक्ति को तत्काल एफ आफ आइयार उसके अगेंस्ट करवाए सुप्रम कोड यह करें कि उस व्यक्ति उस मंत्री के अगेंस्ट में F.I.R. दर्ज कराएं और उसके बाद उनको इस बात के लिए दंडित किया जाएं कि आपने सम्मिधान और सुप्रिम कोट की अवेलना किसा आधार पर की जब कि आप सत्ता में रहते हुए मंत्री हो और अगर प्रधान मंत्री यह अगर कोई विश्वास पातर रह गया है तो सुप्रिम कोट भी जाते वादी धरम बादी और सुप्रिम कोट अपने नहीं स्वार्थों के लिए अगर सरकार से कोई कुश्चन नहीं करता है तो मैं समझता हूं इस देश का भविस्ष बहुत अंदकार रास्ते पर जा रहा ह है इसके लिए हमें तदकाल सजग होना पड़ेगा गरीब को यहां के को इससे पहले के आकरोसित हो उसकी जरूरत है सिच्छा सुरच्छा रोजगार और स्वास्त इसके लिए सरकार के क्या क्या कारक्रम हैं उनको नियमित तरीके से लागू करने के लिए सुप्रिम कोट सर राइट है बर्थ राइट है भारत की जमीन पर यह पैदा हुए है इनको जमीन रहने के लिए बसने के लिए और खेती करने के लिए समचित विवस्ता सरकार जो आश्वासन देती है उसे लागू कराने में सुप्रिम कोट आगे आए इनी सब बातों के बीच में जबीम नमो बद्दा